हेलो गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमारा नेक्स्ट टॉपिक है composition of air. It is also a very important topic. Competitive exams में यहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं, composition of air. So first question, first question यही बनता है, what is air? What is air? Air is the mixture of gases. Air क्या है? ये गैसों का मिश्रण है। What is air? Air is the mixture of gases. गैसों का मिश्रण क्या कहलाता है? Air. And second thing, we can not see air. हम air को देख नहीं सकते हैं। Only we can feel the air. हम सिर्फ और सिर्फ air को फील कर सकते हैं। Air को फील कैसे करेंगे? जब air क्या करेगा? ब्लो करेगा या मूव करेगा। जब air क्या करेगा? मूव करेगा तो उसे हम फील कर सकते हैं, air को देख नहीं सकते हैं। So next point, moving air is called wind. Moving air is called wind. ये भी एक क्वेश्चन बनता है, what is wind. Okay, now एक पॉइंट और है हमारे पास, atmosphere. What is atmosphere? तो और जो हमारा अर्थ है ये air के एक थिक लेयर से सराउंडेड है। ये जो थिक लेयर है, ये लेयर ही क्या कहलाता है? Atmosphere कहलाता है। नेक्स्ट, कंपोजिशन ऑफ air. हमने देखा कि जो air है ये गैसों का मिश्रण है, मिक्सचर ऑफ गैसेस। तो कौन कौन सी गैसेस हैं जो सबसे ज़्यादा मात्रा में है, एबंडेंट है, वो है Nitrogen, 78%। ये परसेंटेज ही पूछता है एग्जाम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में परसेंटेज पूछता है। तो Nitrogen कितना परसेंट है? 78%। And second oxygen, oxygen कितना है? 21% oxygen. अब Nitrogen एंड oxygen मिलकर टोटल कितने बना लेते हैं? 99% बना लेते हैं। नेक्स्ट 1% में आपके अदर गैसेस आ जाएंगे। अदर गैसेस में इसमें आपका आर्गन है 0.9%, carbon dioxide है आपका जी, यहाँ से carbon dioxide का भी बोलता है, पूछा जाता है जीरो दशमलव जीरो थ्री परसेंट। ओजोन, ओजोन को ओ थ्री से डिनोट किया जाता है। Hydrogen, neon, helium, methane, krypton and nitrous oxide, ये सारे gases and water vapour also, dust, smoke, ये सब भी क्या है? ये पार्ट है किसके? Air के। तो अब हम देखेंगे, हमने देख लिया ये क्या है, इनके परसेंटेज कितना है। अब हम इनका फंक्शन देखेंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो फंक्शन से आता है। Nitrogen का क्या फंक्शन है, ये किस लिए यूज़ होता है? तो Nitrogen क्या करता है, ये फर्टिलाइज़र के लिए यूज़ होता है और फूड पैकेजिंग में यूज़ किया जाता है। Nitrogen use in fertilizer and in the packaging of food.
यहाँ तक कि जो ब्लड बैंक में ब्लड स्टोर किए जाते हैं वो भी कहाँ किए जाते हैं? लिक्विड Nitrogen में स्टोर किए जाते हैं ताकि वो फ्रेश बने रहें। I hope कितना आपको क्लियर हो गया होगा। Now next एक पॉइंट ये बनता है, which gas help in the burning. तो Nitrogen does not help, Nitrogen help नहीं करता है बर्निंग में। ओके, कौन सी गैस हेल्प करता है? Oxygen. Oxygen help in the burning. जलने में कौन हेल्प करता है? Oxygen. और oxygen का यूज हम किस लिए करते हैं? रेस्पिरेशन। ड्यूरिंग रेस्पिरेशन हम इनहेल करते हैं oxygen और क्या आउट करते हैं? Carbon dioxide. तो carbon dioxide कितना है? Point zero three percent and rest में बाकी चीज़ें हैं। ओके, I hope कि आपको इतनी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। Thank you, thanks for watching.